उपचुनाव ने फिर एक बार बिहार में जो है वो सत्ताधारी दल को हैरत में डाल दिया है कि आखिर कहाँ कुछ चूक हुई या कहाँ। देखिए, जेडीयू के दफ्तर के पास हम खड़े हैं और जो पूरे इस उपचुनाव में जो पांच विधानसभा और एक लोकसभा के लिए जो उपचुनाव हुए, तो ठीक है तो है Nitish Kumar, ये इस नारे को पहले ही दे दिया गया था ताकि इसका उपचुनाव पर भी असर पड़े, लेकिन जेडीयू दफ्तर का जो अगर हाल लें तो कुछ ठीक तो नहीं लग रहा है। और यहाँ सन्नाटा है, देखिए बिल्कुल नेता भी नहीं हैं। वैसे अभी-अभी आ, मुझे लग रहा है कि जेडीयू के प्रवक्ता हैं राजीव जी, राजीव रंजन हमारे साथ हैं और ये अभी अभी आ ही रहे हैं। क्या है, पूरा सीन ही बदल बदला हुआ नजर आ रहा है। नाथनगर, बेलहर, सिमरी, दरौंदा सब जेडीयू तीन जगह हारे।
देखिए, इसको सकारात्मक तरीके से लेना चाहिए।
हम्म
अगर हमारे अभियान में कोई कमी रही है,
हम्म हम्म
उम्मीदवारों के चयन में अगर कहीं कोई त्रुटि है, हम अपनी उपलब्धियों को अगर जनता के बीच सही तरीके से नहीं रख पाए हैं, प्रतिपक्ष के दुष्प्रचार को हम प्रभावी तरीके से उसका जवाब नहीं दे पाए हैं, तो ये तमाम चीज़ों पर समीक्षा होनी चाहिए।
हम्म जी। हम्म हम्म
उपचुनाव के नतीजों से विधानसभा के जो 2020 के परिणाम होंगे उनका कोई रिश्ता नहीं जोड़ा जाना चाहिए। इसलिए कि 2009 नवेंदु जी या बिहार के पत्रकारिता जगत के एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। आपने 2009 के विधानसभा के नतीजे भी देखे और 2010 में बड़ी जीत भी आपने देखी।
हाँ, उपचुनाव में उपचुनाव में क्या वजह है कि विपक्ष के साथ हो जाता है जनमत?
मैंने कहा नहीं नहीं मैंने आपको कहा ही नतीजों का विश्लेषण होगा, हम उन लक्षणों को पहचान करके मर्ज का इलाज करेंगे और एक बड़ी जीत का मार्ग आगे प्रशस्त करेंगे।
लगता है आपको कि ये जो कैप्टेंसी को लेकर के विवाद हुआ, ठीक है तो है Nitish Kumar तो आया, लेकिन बीजेपी ने कहीं ना कहीं उसमें एक लोचा फंसा दिया, तो उसका भी मतदाताओं के दिमाग पर कुछ असर पड़ा?
नहीं, देखिए, उपचुनाव तो कहीं ना कहीं पार्टियों से ज़्यादा उम्मीदवारों की भूमिका इसमें ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। और मैंने इसीलिए कहा कि उन तमाम बिंदुओं पर पार्टी को खुले मन से मंथन करना चाहिए जिनकी वजह से हम अपेक्षा के अनुरूप प्रदर्शन नहीं कर पाए।
चलिए, जनता के कैप्टन और जनता ही कैप्टन बनाती है, तो उस लिहाज से कहें कि ये कैप्टनसी का विवाद भले इस चुनाव में कहीं ना कहीं आर जेडीयू के नेता भले नहीं मान रहे हों, लेकिन ये विवाद भी कहीं ना कहीं साया हुआ है इस उपचुनाव के परिणाम पर। और ख़ास बात ये कि जो भी रिजल्ट आए हैं उन सीटों पर जिस जो जिस जो जेडीयू की सीटिंग सीटें थी उस पर चुनाव का हारना जेडीयू का एक तरह से बहुत बड़ा मैसेज है। और पार्टी के प्रवक्ताओं का, नेताओं का भी ये मानना है कि इस पर गंभीर मंथन होना चाहिए और मंथन के बाद ही फिर अगले विधानसभा चुनाव की रणनीति तैयार की जानी चाहिए। कैमरा पर्सन सप्तऋषि के साथ पटना के जेडीयू कार्यालय से swaraj Express के लिए नवेंदु।